तो आज मैं तुम्हारे पुजाइव लाँचर के अंदर 500 से भी जादा FPS लाने वाला हूँ और ये चीज मैं यहाँ पर पिना किसी मॉड्स या क्लाइंट का यूज करें बगैर करने वाला हूँ आज हम लोग पुजाइव लाँचर के लाँचर को यहाँ पर जर्ट से निकालने का खुजिस करेंगे ताकि तुम लोग यहाँ पर पुजाइव लाँचर को एकदम स्मूदली खेल पाओ तो अगर तुम लोग चैनल पर नियो हो तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करना मैं इस तरी के वीडियो पूरा देखने पाद ही कोमेंट भी जरूर करना अगर तुम लोग यहाँबर पूछ सकते हो और अगर तुम्हारा लाइक यहाँपर फिक्स हो जाता है तो registration करके तो लोग को जो भी टीम लगते जीतने वाली उसके ओपर तुम लोग को यहाँ पर जो पैसे लगा देने वनेक्स बैट देता है तुम लोग को 3x तक के रिटरंस एंड अगर तुम लोग यहाँपर 117 से ज्यादा बैट लगा तो तो तुम लोग को यहाँपर मिल सकता ह से 167 पर अगर तुम लोग जो है रेजिस्ट्रेशन का टाइम मेरा प्रोमो को क्राइसिस यूज करते हो तो तुम लोग को 66,000 तक का वेलकम बोनस मिल सकता है तो अब देर के इस बात कि यार जल्दी जाके वन एक्स बेट पर रेजिस्ट्रेशन करो एंड इस 2020 वर्ल्ड कप मे इंडिया को सपोर्ट करो अभी जो तुम लोग यहां पर गेमप्ले देख पार होगे यह जो है यहां पर एकदम नॉर्मल से गेमप्ले है अभी तक मैंने यहां पर इसमें कुछ भी नहीं किया है एंड जो ही तुम लोग देख पार होगे मुझे यहां पर 30-40 fps तक आ रहे ह तुम लोग को उसके अंदर गेम वर्जिन में यहां पर 1.20.1 की वर्जिन में यहां पर जाना है तो तुम लोग हमारा Discord जोइन कर सकते हो, उसके अंदर तुम लोग को एक Downloads का यहाँ पर चैनल मिल जाएगा, उसके अंदर जाके तुम लोग उसको Download आराम से कर सकते हो, उसी के साथ-साथ Memory Allocation का भी है, मैं यहाँ पर बात करूं, तो 2000 बहुत होता है, क्योंकि देखो, यहाँ मैं तुम लोग को Memory Allocation का पूरा अभी Scene समझाता हूँ, तो देखो, कभी-कभी गेम के अंदर यहाँ पर entities का count यहाँ पर बहुत जादा बढ़ जाता है, या फिर कभी-कभी ऐसा होता है कि गेम को यहाँ पर काफी जादा RAM की Uses की जरुत पढ़ती है, जैसे कि for example, तुम यहाँ पर अपना RAM को बढ़ा के, यहाँ पर 4000 RAM तक कर दोगे, तो वह चीज यहाँ पर Crash नहीं हो गया, तुमारे गेम यहाँ पर चलते रहेगा, तो basically RAM यहाँ पर तुमारे गेम को Crash होने से बचाता है, और performance में उतना यहाँ पर difference नहीं लाता है, and I hope कि तुम लोग को समझ आ करके नहीं बताऊंगा, वीडियो बहुत ज़्यादा लंबी हो जाएगी, and in सारे settings के साथ साथ मैं यहाँ पर एक resource pack भी उस कर रहा हूं, 32x वाला, इसका भी download link तुम लोग को यहाँ पर जो डिस्कॉर्ड में देखने को मिल जाएगा, and अगर तुम लोग को नहीं पता है कि दिस्कॉर्ड से कैसा डाउनलोड करना है, इसका मनलब तुम लोगों ने वीडियो स्किप कर दिया, and देखो तुम लोगों ने settings और यहाँ पर सब तो कर ली, but एक चीज़ काफी important है जो कि मैं तुम लोगों बोलना चाहँगा, वो है तुमारे device की storage, तुम लोग यहाँ पर देखते हो, इसकी मतलब से जो तुमारे phone के अधर available RAM रहता है, वो जो यहाँ पर और भी बढ़ जाएगा, तो तुमारे game के अंदर वो यहाँ पर help करेगा ही करेगा, and अभी जैसे कि तुम लोग यहाँ पर gameplay देख पा रहा होगे, हम लोगों यहाँ पर 300-400 fps तो एकदम आसा सौस से लेकर 2-1 fps तक यहाँ पर देखने को मिल जाएंगे, and just to remind you, यह सभी चीज़ें यहाँ पर without any mods हुई है, and अगर तुमारे पस वीडियो के लेटेट कोई भी questions है, तो तुम लोग उसको यहाँ पर जो comments में पूछ सकते हो, and अगर तुमारे यहाँ पर lag fix होता है, तो thank you जरूर लिग देना यार, and 1x bet पर register करना मत बूला, मेरे good crisis को use करके, and अब मैं मिलता हूं तुम लोग को ऐसी एक और खतरनाक वीडियो के साथ, good bye